आओ आज की दुनिया के दोस्तों, स्वागत है आपका यूटूब चैनल दे अकाउंट मास्टर में Today I am here to deliver a lecture on the subject accountancy for the student of class 11th on the topic introduction of accounting Sub-topic is meaning, history, functions of accounting and branches of accounting चली फिर lecture start करते हैं History and development of accounting History and development of accounting में अगर हम लोग देखें तो accounting के traces जो है वह civilization के समय से ही देखने को मिलते हैं, जैसे जैसे हम civilization होते गए, जैसे जैसे civilization process start होते गया, develop होते गया, वैसे वैसे accounting process भी developed होते गया सबसे पहले देबीलोंिया और में इसके ट्रेशES मिलते हैं जहां पे वेजस्ट पेमेंट करने के लिए और सरकार को टैक्टC देने के लिए Child राउंटिंशीं इस्टमप का एस्तेमाल किया जाता था तो सबसे पहले एज़ने सरकार का जो ट्रेजरी होते था गौल्ड और अधर रेलेवल मीटेशन को रहने की तो तो तरेसर रहोते थे जिनको वाजीर कहा जाता था जो अज्टकर हम लोग प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं तो उनका काम होता था तो रिकॉर्ड अधर ट्रांजेक्शन से रिलेटेड विट गोल्ड और अधर वैलियेवल थिंग्स विच आर केप्ट इन दे ट्रेजरी एंड रिपोर्ट इसेंट तो दे किंग मन्थली वाइज ओके भेरी दियुव के अई बैविलोनिया में भी इसके ट्रेशेज मिलते हैं बैविलोनिया कॉनुक सिटी आफ क्मरस्व बोलते हैं because यहां पर commerce accounting के traces मिलते हैं जहां पे हम लोग books of accounts record कैसे record करें और कैसे fraud होने से बचे और कैसे business के transaction को efficiently record किया जाए तो Babylonia में हम लोग को यह traces मिलते हैं that's why Babylonia is known as city of commerce. Greece एक ऐसा देश था देश है जहां पे accounting के traces मिलते हैं और वहां पे accounting का इस्तमाल किया जाता था treasurer के द्वारा यानि सरकार के खाजाने में कितना समान आया और कितने payment किये गए और क्या balance बच गया है government के financial transaction का उसको record किया जाता था तो Greece में में भी इसके traces मिलते हैं similarly देखा जाया तो रोम में भी इसके traces मिलते हैं वहां पे romance क्या करते थे डे बुक बनाते थे डे बुक में क्या करते थे receipt and payment को record करते थे and then that on the basis of that receipt and payment lasers were prepared on monthly wages कि उसके बाद चाइना में भी इसके traces मिलते हैं सरकार के accounting करने के लिए sophisticated form का इस्तमाल किया जाता था एराउंड 2000 बेसी इंडिया में भी इसके traces मिलते हैं 23rd centuries में देखा जाए तो चंद्रगुप्त का राज होता था चंद्रगुप्त मौर्य के राज में एक जो उसके मिनिस्टर थे प्राइम मिनिस्टर जो थे या ऐसा हम लोग बोल सकते हैं कि जो हेड मिनिस्टर थे उसमें उनका नाम था कॉर्टिल्य कॉर्टिल्य ने एक बुक लिखा था नोने अर्थ सास्त्र उस बुक में अकाउंटिंग रिकॉर्ड टू भी मेंटेन कैसे रिकॉर्ड मेंटेन करना है ये भी उसमें लिखा गया था लुकास पेस्ट्र ये फ्रांस का मर्चिंट क्लास का वेक्ति था जिसने एक बुक लिखा था बुक में उन्होंने कैसे बिजनेस के नौलेज और बुक किपिंग करना है वो क्लियरली आइड्रेफाइी करके वहाँ पर रिकॉर्ड किया था उन्होंने ही पहला डबल एंट्री बुक किपिंग सिस्टम का cu concert का कैसे करना है डबल सेटिंग और एंट्री सिस्टम और सिस्टम तो उसके नॉलेज वो अपने बुक में दिये थे और वो बुक 1494 में वेनिस में पब्लिश किया गया था यह पहला बुक था जिसमें suitable interest सिस्टम का इस्टमाल किया गया था अर यहां पे हर ट्रांजेक्शन के 2 आश्फेक्ट बताए गया थे जिसमें में एक को debit करते हैं और दूसरे को credit करते हैं debit और credit जो था वो Italian words था जो debito और credito सब्द से आया था debit debit या debito का मतलब होता order to proprietor मतलब मालिक का पैसा धारने वाला debit debtor का लाएगा और मालिक जिसका पैसा धारेगा वो अब एक्ति creditor या credit का लाएगा creditor refers to that person and his account should be credited and debtor refers to that person and who's who are the money of proprietor is known as debtor meaning of accounting American Institute of Certified Public Accountant AICPA in 1941 accounting ko defined किया है accounting as the art of recording classifying and summarizing in a significant manner and in terms of money transactions and event which are in part at least of financial character and interpreting the result thereof means according to AICPA accounting ka मतलब होता है accounting एक ऐसा कला है जहां पर हम record करते हैं classify करते हैं और summarize करते हैं क्या चीज़ तो वैसे transaction और event जो financial character को होते हैं पैसे कर ट्रम में मापा जाए वैसे character को record करना वैसे transactions को record करना classify करना summarize करना और साथ में interpret भी करना तो यह जो definition है वो समय के अनुसार चेंज होने के साथ साथ अभी भी applied होता है and it becomes broader in the year 1966 American accounting association AAA defined accounting as the process of identifying measuring and communicating economic information to permit informed judgment and decision by the user of information यहां पे इनके द्वारा क्या था accounting एक process है process मतलब जहां पे बहुत सारे steps प्रक्रिया है जहां पे बहुत सारे steps होते हैं क्या प्रक्रिया है तो यहां पे सबसे पहले हम economic transaction को identify करेंगे फिर उसको measurement करेंगे फिर उसको measurement करने वाद रिकॉर्ड करेंगे और जो information होगा उसको communicate करेंगे two interested users जो उस users के अधार पे अपना जो उस information के अधार पे अपना decision ले सकते हैं in 1970 accounting principal board of america AICPA के अनुसार accounting को बोला गया था the function of accounting is to provide quantitative information primarily in financial nature about economic entity that is intended to be useful in making economic decisions accounting can therefore be defined as accounting can be therefore defined as the process of identifying measuring recording and communicating the required information relating to the economic economic event of an organization to the interested user of such information यानि कि यहां पर इनके द्वारा कहा गया कि accounting क्या है तो एक process act प्रक्रिया है जहां पर हम सबसे पहले economic event को identify करते हैं identify करते हैं मतलब business में transactions हुआ तो उसको हम identify करते हैं कि transaction हुआ या नहीं हुआ तो क्या वह economic transaction है या non-economic transaction अगर economic transaction है तो उसको measure करेंगे क्या वह पैसे में मापा जा सकता है अगर वह पैसे में मापा जा सकता है तो उसको record करेंगे record करने के बाद communicate करेंगे to the interested users of such information मतलब जिसको इस information का जरूरत है उसको हम लोग यह communicate करेंगे अब डिफनीशन को पढ़ने के बाद हम लोग को यह चार बात चार characteristics बोल सकते हैं पोर characteristics आते हैं economic event होना जरूरी है economic event मतलब वैसा event जो economic पैसे का लेंदेन होना चाहिए non economic event नहीं होना चाहिए economic और non-economics के बारे में अगर जानना है तो आप economics related to my lecture से वहाँ पर जा सकते हैं महाँ पर economics और non-economic activity या event के बारे में पता चल सकता है और फोर्थ है interested users होने चाहिए इस information के चलिए आगे देखते हैं यह characteristics को हम लोग ब्रॉडली एक बार अनलाइज करते हैं economic event economic event मतलब वैसा event which can be measure in terms of money money के टर्म में जिसको मापा जा सकता है that is economic event a C कि आइडेंटिफिकेशन measurement recording and communication कि आइडेंटिफिकेशन आइडेंटिफिकेशन मतलब होता है which can be identified कौन सा रिकोर्ड करना है कौन सा नहीं रिकोर्ड करने इसके लिए हमको identify करना जरूरी है तो identify क्या करेंगे कि activity हुआ या नहीं activity हुआ तो उसमें economic nature का है या non-economic nature का है जो economic nature का है उसी को identify करना है जो non-economic है उसको identify करके छोड़ देना है measurement करेंगे means whether that economic activity can be measured in terms of monetary unit or not उसको पैसे में मापा जा सकता है कि नहीं मतलब exact amount में मापा जाना जैसे 1000 का समान कर दे तो एक हजार का समान कर दे एक हजार का समान कर दे डाइट इस measurement की एक हजार रुपिय का measurement किया गया वने recording तो वैसा ट्रांजेक्शन जो मापा जा सकता है जिसको माप सकते हैं उसको हम क्या करेंगे रिकॉर्ड करेंगे तो रिकॉर्ड करेंगे वैसे इवेंट को जो identify हो गया कि यह monetary economic transaction है और वो मेजर भी हो गया in terms of money then that transaction is recorded in the books of account in chronological order सिलसिले वार तरिके से इसको रिकॉर्ड करेंगे next communication जब हम रिकॉर्ड कर लेंगे तो जैसे economic event को सबसे पहले identify किये फिर measure किये फिर रिकॉर्ड किये और रिकॉर्ड करने के बाद जो informations था उस informations को management और other internal and external users को communicate कर देंगे इससे जो इन users है वो अपना decision ले सकते हैं decision राइट समय पर लेंगे और उससे उनको benefits मिल सकता है तो that is the main purpose of communication organization organization means business enterprises business enterprises means वाइसा enterprises जो profit कमाने के objective से बनाए गया that is known as business organization तो business organization का size छोटा हो सकता है बड़ा हो सकता है ownership के अदार पर देखें तो प्रोप्राइटर हो सकता है partnership हो सकता है cooperative society हो सकता है company हो सकता है municipal corporation हो सकता है इनी other type of association of person हो सकता है तो अगर आप organization के बारे में detail में जानना चाहते हैं तो आप business studies का जो लेक्चर है मेरा वहाँ पर आप जाकर के organization के बारे में देख सकते हैं interested users of information information जो है वो interested users को दिया जाएगा interested users कौन होंगे तो there are two type of users one is internal users and other one is external users internal users means management हो गया workers हो गया और external users मतलब shareholders हो गया creditors हो गया debtors हो गया debenture holders हो गया government हो गया दिया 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 दो users of information इनको information इसलिए दिया जाता है ताकि they can take decision on the right time and on right benefits from such informations चलिए फिर आगे देखते हैं कि why do the user want accounting information users को accounting information की क्यों आवाश सकता है कि तो सबसे पहले कि जो मालिक होते हैं वो देखना चाहते हैं कि business में जो हम पैसा लगाए हैं सेयर्स में जो पैसा लगाए हैं उस पे satisfactory return मिल रहा है या नहीं मिल रहा है यह जानने के लिए वो इन्फर्मेशन को चाहिए होता है साथ में वो यह भी देखना चाहते हैं कि business का financial health कैसा है वो financial sound है या नहीं है यह जानने के लिए और शेर्वोल्डर्स इन्फर्मेशन देखते हैं दूसरा बेखती है डारेक्टर या मैनेजर जो business को चलाते हैं उनको इसलिए इन्फर्मेशन चाहिए होता है कि वो compare कर सके अपने business के internal और external strength और weakness को और opportunity and threat को वो compare कर सके ताकि वो business को smoothly run कर सके क्रेडिटर क्रेडिटर मतलब वा विक्ति जो business को loan दिया है पैसा दिया है उधार में समान सप्लाई किया है तो वैसा विक्ति को information इसलिए चाहिए होता है ठाकि वो business की liquidity को पता कते कि business उसके पैसे को वापस करने में सख्चम है कि नहीं जब business promise कि आया कि आपका पैसा मेंने के बाद वापस कर देंगे तो क्या अब बजनेस एक महिने के बाद पैसा वापस करने का ability रखता है या नहीं यह देखने के लिए क्रेडिटर को information चाहिए और इन्वेस्टर को क्यों चाहिए तो investors को इसलिए चाहिए कि इस company में इस business organization पैसा invest करें या नहीं करें यह जानने के लिए उनको यह information चाहिए government और regulatory information agences को भी information चाहिए होता है क्यों चाहिए होता है ताकि वह जान सके कि company जो टाक्स पे कर रही है iusका का बुत स्थाक्स कर रहा है कि ने ऑसका वो काल्पुलिशन करके मैच करा सके कि बिजस् 열Note में सही टाक्स किया है या नहीं किया है कि accounting as a source of information modern time में मैं देखा जा हैまだ accounting is a source of information मि sobie accounting इसलिए करते हैं ताखी information generate कर सके और इस information के आधार पे जोiãoजर से वह अपना important decision ले सके हैं कि तो इसमों सबसे पहला objective होता है to provide information for making economic decision economic decision लेने में helpful होता है यह information उसके बाद users को折र करता है कि जो उनका सोर्स अफ इन्फॉर्मेशन है उसके अधार पर वो अपना डिसिजन ले सकते हैं प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन यूजपूल फोर प्रेडिक्टिंग एवालुएटिंग दैमाउंट टाइम अनुसर्टिनिटी अपोटेंशियल कैश्फ फ्लो मेंस वो अनुमान लगा सकते इवालुएट कर सकते हैं कि बिजनेस का कैश्फ फ्लो कैसा होगा प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन फोर जज्ज्मेंट जजिंग मैनेज्ज्मेंट अबलिटी तो यूटलाइज रिसोर्स इफिक इफेक्टिवली इन मीटिंग गोल्स मैनेज्मेंट का जज्ज्मेंट को व इन्फॉर्मेशन बाइ डिस्क्लोजिंग अंडरलेंग एजम्शन और मैंटर्स सब्जेक्ट तो इंटर्प्रेटेशन इवालुएशन प्रेडिक्शन एंड एस्टीमेशन यह सारा चीज़ करने के लिए इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो सुसाइट करते हैं अब रौल अप्र осв कäreल की सबसे परले वह औब जर्ब करता है कि क्या इवेंट एक transaction economic है अगर है तो क्या वो पैसे में मापा जा सकता है अगर मापा जा सकता है तो वो उसको record करता है और record करने के बाद उससे related to accounting informations होते हैं उसको communicate करता है to the users to the interested users so this is the main role played by an accounting accounting में जो accountant होते हैं वो normally देखा जाए तो financial costing and management accounting तीन तरह के activities को perform करते हैं इसलिए accounting के तीन branches होते हैं नेमली financial accounting cost accounting and management accounting चलिए फिर आगे देखते हैं कि रोल अफ एकाउंटिंग एकाउंटिंग का क्या रोल है तो एकाउंटिंग का रोल है कि economic development or increasing societal demand economic development करना धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग डेवलाप होते हैं economy में economic development depend होने लगा accounting क्योंकि accounting में हम लोग क्या करते हैं transaction को chronological order में record करते हैं और on the basis of such record recording क्या करते हैं information को analyze और interpret करते हैं on the basis of such analysis and interpretation organization organization के जो interested users होते हैं वो अपना useful decisions ले पाते हैं branches of accounting अभी जैसे हम लोग बात के कि there are three branches of accounting such as financial accounting financial accounting management accounting और cost accounting तो financial accounting में हम लोग फाइनेंशियल transactions को record करते हैं इसमें हम क्या करते हैं कि profit and loss जो business earn किया during the accounting period उसको पता करते हैं उसके बाद financial position business का क्या है एक financial year खत्म होने के बाद उसको पता करते हैं और financial information जो होता है वह हम इंट्रेस्टेट पार्टिस को provide करते हैं ताकि वह अपना decision ले सके हैं कॉस्ट accounting कॉस्ट accounting का main purpose होता है to calculate cost किसी भी वस्तु को बनाने में organization का कुछ खर्च होता है और उस खर्च के बाद उस organization उस पर कितना पैसा खर्च किया वह calculate करता है जब हमको cost price पता चल जाता है तो हमको कितना profit चाहिए उसको add कर देते हैं तो price of the product हो जाता है तो cost accounting का main objective होता है to calculate the cost so that organization can fix price of the commodity management accounting क्या होता है management accounting management और accounting के बीच में bridge का काम करता है means जो information financial accounting और cost accounting technical language देते हैं उसको management के languages में provide करता है management को कि management उसके अपना important decision ले सके जैसे financial accounting में जो finance manager होता है वो business के profit और financial position को इंफर्म करता है management को management accounting क्या करता है वहाँ पे capital budgeting निकालता है profitability निकालता है price decision निकालता है capital expenditure decision करता है various decision के लिए management accounting helpful होता है that's why management accounting is important for the business organization चले पर आगे क्वालिटेटीटीव क्यारिक्रिस्टिक्स अप एकांटिंग इन्फर्मेशन निक्राइशन तो क्यालिटेटीटीव क्यारिक्रिस्टिक्स अपर आप एक एकांटिंग इन्फरमेशन तो एंड काम प्रियाबिलिटी तो इनका मीनिंग जानते हैं के करके रिलाइबिलिटी मतलब विश्वास होना मतलब इनीबडी या यूजर्स कैन Girlation मतलब information ऐसा होना चाहिए कि कोई भी विकती कोई भी यूजर्स उच्कार करके कि जो Information दिएा गया है वो सही है तो information सही हो यानि कि वो किसी से भी verify करें तो information कोई भी चेंजस नहीं आए दैट reliability दूसरा है relevancy, relevancy मतलब होता है कि if informations are given in time then relevancy of such information can be used, means relevant कोई भी चीज रेलिवेंट तभी होगा जब वो शही समय पे अवेलेबल होगा, otherwise its relevance is not necessary तो relevance तब होगा जब हम उस information के अधार पर future present और past को predict कर सके और confirm कर सके कि इसके अधार पर past evaluation था वो सही था Understandability जो informations हम provide कर रहे users को वो समझनी लाइख होना चाहिए समझने लायक होना चाहिए मतलब उसको समझ करके लोग डिसीजन ले सके ऐसा नहीं कि उस इन्फर्मेशन को फिर समझने के लिए किसी और के पास जाना हो तो यहां पर इन्फर्मेशन गुड कम्यूनिकेशन पास करें ताकि एनिबडी वू कैन सी दा इन्फर्मेशन गाट अं काना चाहिए तो यह सबसे important है इस कि रेलीवीनसी और साथ साल के साथ understandability भी होने चाहिए और चोथा है compareएबिलिटि compare कर सकें मतलब एक फैंश एक इंफर्मेशन को हम पिछले साल के के इंफर्मेशन या आने वाले साल के इंफर्मेशन या नॉर्मली हम लोग कंपेर पिछले साल के करते हैं तो पिछले साल का इंफर्मेशन और इस साल का इंफर्मेशन से कंपेर कर सकें इस और गनाइजेशन का इंफर्मेशन से compare कर सके तो organization information ऐसा होना चाहिए जो इन दुसरे information से चाहे उसी organization का previous information हो चाहे दुसरे organization का information उसको compare करने में आसानी हो तो compare करना accounting report के लिए जरुरी होता है इसलिए ये qualitative characteristics के रुप में आता है तो चाहर qualitative characteristics होता है reliability, relevancy, understandability and comparability ओके चलते हैं objective of accounting accounting का objective क्या है accounting objective देखा जाए तो basically following are the objective पहला maintenance of records of business transactions बिजनेस ट्रांजेक्शन जो होते हैं उसमें जैसे हम लोग देखें business transactions होगा उसको सबसे पहले identify करेंगे कि क्या वो economic nature का है या नहीं है economic nature का है तो क्या वो measurement हो सकता है in terms of money अगर हो सकता है तो हम उसका recording करते हैं तो हम लोग record कैसे करें उसका maintenance कैसे करना है तो यह पहला objective है दूसरा जब record कर लेते हैं तो हम यह calculate करते हैं कि organization में during a period of time एक समय के अंतराल में organization को कितना profit हुआ या loss हुआ profit मतलब होता है जितना आमदनी है और जितना खर्चा है difference अगर आमदनी ज्यादा है खर्चा कम है तो profit होगा और opposite होगा तो loss होगा उसके बाद हम लोग financial position का पता लगाते हैं कि आज के डिट में business के पास कितना assets और कितना liabilities है तो यह objective accounting का और इस information को users को प्रोवाइड करते हैं तो यह last objective है accounting का तो सबसे पहले हम लोग record maintain करते हैं उसका profit loss calculate करते हैं उसका बिजनेस का financial position calculate करते हैं और उसके बाद इस information को interested party को transfer कर देते हैं और प्रोवाइड करते हैं ताकि वो अपना decisions live second और यूजयरस इंटर्नल उजयर स को देखते हैं इंटर्नल यूजयरस को देखते हैं जो मालीवे मालीक इसलिए क्यों पैसा लगाना है बैचना पना उसकी लिए और उसका पैसा लगा हुऊआ उसको इंट्रेस्ट या डिविडेंट कितना मिलने वाला है management management को क्यों चाहिए ताकि वो plan कर सके decision ले सके business को smooth full run करने के लिए साथ में वो analysis कर सके business का जो annual report publish होना है उस पर business का financial statement जो है वो कैसा है और साथ में on the basis of segmentation वो information प्रवाइड कर सके हम दा बेसिस अप जियोग्राफिकल लोकेशन और प्रोड़क्टिव थर्ड वन है employee and the representative मतले union union employee union जो होता है labor union तो उनको क्यों चाहिए तो वो यह इसलिए कि उनको यह पता चल सके कि employer जो है वो सस्टेन कर रहा है कि नहीं वो profit कमा रहा है कि नहीं ताकि वो employer सही समय पर remuneration दे पाएगा कि नहीं retirement benefit मिलेगा कि नहीं और और ऑर्गनाइजस्म में नया employment opportunities generate होगा कि नहीं इसके लिए employee को यह financial information चाहिए होते हैं साथ में उनको यह चाहता है कि वो कालेक्टिव आर्गेनिंग कर सके टू पी डिल्स टॉंस एंड कंडिशन आफ वार्क एड्सेक्टरा एक्स्टरनल यूजर्स देखते हैं एक्स्टरनल यूजर्स में सबसे पहले आता है prospective investors मालिक ओनर तो एक इन्वेस्टर है वह ऐसे इन्वेस्टर जो अधर देन ओनर है मिन्स डिवेंचेर में पैसा लगाते हैं शियर्स में पैसा लगाते तो वैसे लोगों को क्यों चाहिए ताकि उनको पता चल सक्या कि रिस्क और रिटर्ण क्या है कितना रिस्क है इस और्गनाइजेशन में पैसा लगाने पर उसके अधार पर वह अपना डिसीजन ले सकते हैं दूसरा है financial institution financial institution मतलब वैसा institution जो business organization को लोन देता है business organization में पैसा इंवेस्ट करता है तो वह इसलिए उनको चाहिए कि वह decide कर सके कि क्या financial business organization को और लोन देना है क्या वह लोन सही समय पर चुका पाएगा या नहीं चुका पाएगा यह जानने के लिए उनको financial information चाहिए होता है supplier supplier मतलब जो goods business को उधार में supply करते हैं तो वह इसलिए financial information चाहते हैं कि उनका पैसा जो उधार में company या business को दे चुके हैं वह सही समय पर वापस होगा कि नहीं होगा तो यह जानने के लिए वह supplier को financial information चाहिए होता है customer customer को इसलिए information चाहिए होता है कि वह जान सके कि company जिस company का हम प्रोडक्ट ले रहे हैं वह company future में goods supply करेगा या नहीं करेगा इसमें इस goods को खरीद रहे तो उस पर डिपेंडेंसी मेरा कितना रहेगा यह जानने के लिए consumers को financial information चाहिए होगा कि government government को क्यों चाहिए तो government यह पता कर सके कि organization जो taxes पे कर रहा है वो सही टैक्स है या नहीं organization कितना resources hold करता है और कितना profit earn किया है यह calculate करने के लिए और कितना वो national income में contribute कर रहा है यह जानने के लिए भी सरकार को financial information चाहिए होती है आम आदमी public media को क्यों चाहिए तो public media को इसलिए चाहिए कि वो पता कर सके कि यह organization लोकल economy में क्या contribute कर रहा है means corporate social responsibility क्या कर रहा है और इसके product में ranges जो है prosperity ranges आने वाले समय में क्या development होगे यह जानने के लिए भी financial information चाहिए होगा और environmental group उनको इसलिए भी चाहिए होगा कि financial information की वो देख पाए कि business environment को green रखने के लिए क्या कर रहा है means कितने portion of the profit वो in environment के उपर में खर्च कर रहा है वो कौन सा assets या कौन सा techniques production का इस्तमाल कर रहा है जिसे environment कम इंवार्मेंट की quality कम degrade हो कम polluted हो तो यह जानने के लिए भी उनको financial information चाहिए होती है कुछ question answer है इसको देखते है complete the following sentence with the appropriate word पहला information in a financial report is based on आप सोचिए answer हम आपको बाद में देंगे based on dash transaction दूसरा internal users of are the of the business entity third a dash would most likely use an entity financial report to determine whether or not the business entity is eligible for the loan उसका internet has assigned in decreasing initial financial report to the user तो यह total questions जो है feeling the blank है इसका answer हम आपको देखकर के उसके बाद इसको अगर question बताएं तो आपके लिए आसानी होगा तो पहला हम लोग देख रहे थे economic transaction के उपर में financial report based होता है internal users जो होते हैं वो क्या होते है management या employee होते हैं business organization का third था एक creditor creditor वैसा वेक्ति होता है जो business के बाहर होता है और वो eligible for business eligible है कि नहीं उधार लेने के लिए लोन लेने के लिए इसके लिए इसके लिए टाइम गाप के अधार पर financial report organization पे करता है फिप्ट वन है external users are the group outside the business outside the business है तो external user ही होगा उसके बाद information is said to be relevant relevancy कब होगा जब वो free from biasness होगा उसके बाद process of accounting start with identifying the transaction and end with communicating the information और eighth number है accounting measures the business transaction in terms of monetary unit and ninth one है identified and measured economic event should be recorded in chronological order तो यह filling the blank आई होग कि आपको समझ में आगे होंगे चलिए next question देखते है है यह suppose that you are a senior accountant of Ramona Enterprises Limited what three step would you take to make your company's financial statement understandability and decision useful तो जैसे हमनों qualitative characteristics देखेते तो same qualitative characteristics अगर यहापे हमनों रखते हैं तो यह इसका answer हो जाएगा जैसे reliability होना चाहिए रेलिवेंसी होना चाहिए और understandability होना चाहिए यहां पर चौथा भी characteristics and comparability भी डाल दिया गया तो आप तीन लिखना है तो तीन के लावा चार भी लिख सकते हैं next question है match करना है आपको तो match में देखे यह question है और इसका answer भी दिये हुए है तो customer कौन होता है तो customer the ability of firm to carry on product services product producing a product मतलब किसी भी firm को services और goods produce करने का main जर्या जो होता है वो customer होता है supplier or creditor तो profitability and share performance is depend upon the supplier and creditor lender कौन होते हैं तो lender whether the form has long term future पैसा कोई भी कर्ज कब देगा जब वो long term future होगा financial information क्या दाहर पर भी देगा तो हम लोग यहां पर देख रहे हैं कि financial information में किसका क्या interest होता है social responsibility group का interest होता है तो social responsibility group का होता है कि जो form है वो ethical और environmental activities कर रहा है कि नहीं कर रहा है management का क्या योगदान हो management को क्यों चाहिए information financial information तो वो जान सके कि potential for pay award और bonus दिल मेंस लोगों का salary समय पर दे पाएगा कि नहीं bonus देना है कि नहीं देना है government और other regulators को क्यों चाहिए financial information तो government को इसलिए चाहिए कि भैट और other tax liability form का कितना है यह जान सके तो यह था आपका question और एक question देखते हैं correct answer को tick करना है तो इसके answer के साथ question अगर बताये तो आपको समझ में जल्दी आ जाएगा चार question है और इसके answer पहला है which of the following is not a business transaction business transaction कौन साने है तो first का see paid the son's fee from his personal banker अपने bank accounts अगर अपने बच्चे का fee देता है तो यह बैंक बिजनेस transaction नहीं होगा ठेक है उसके वाद दिफ्ती वांस टू बाई यह बिल्दिंग फोर his business which of the following is relevant data for his decision तो बिल्दिंग कोस्ट डिटेल अफ 2020 बिल्दिंग का जो दाम है 2020 में वही बिल्दिंग उसके लिए relevant data होगा 2003 में क्या दाम था 2000 में क्या दाम है उसी तरह का बिल्दिंग अगस्ट 2005 में क्या दाम था तो वो उसके लिए ए रेलिवेंट इंफर्मेशन है 2020 में बिल्दिंग का क्या दाम है उसके वाद है थार्ड कोस्ट्टन विचेज़ यह दौस स्टिप अफ एकांटिं प्रोचेस यान स्टेप्ट यान करना M तो थी कॉम्यूनिकेटिंग दांफिर में तो सी कम्यूनिकेटिंग दांफिर्मेशन फोर्थ वन क्या ओए क्या है तो quality characteristics related with clearly present ऐसे तो चारो quality characteristics understandability reliability reliability लेकिन यह पर question है कि accounting information clear present to clear present होगा तो समाझ में मतलब understandability समाझ में आना चाहिए आप लिख रहे हैं आपका राइटिंग अच्छा नहीं है काट चाट कर रहे हैं or writing कर रहे हैं टो डाट IS a not the qualitative characteristic को favor करते हैं qualitative characteristics understandability होगा मतलब साफ सुत्रा लिखा हुआ होगा। पाच्षए है यूज ऑब कॉमन यूनिट of measurement and common format of reporting promotes compare करने में असानी होगा अगर एक ही unit जे से एक सपनी भी पैसे रूपया में कर रहा है य कंपनी भी रुपया में कर रहा है तो एंसर इस ए ए कंपर बिलिटी ओके आई हो ओके आई होप दिस लेक्ट्टर इस हैल्फुल फॉर थे कमर्स तुडेंट्स थोस विस्ट विस्ट नो थे बेसिक जिख अचट्टर इसक्टवाप टो अच्यू अच्यू स्टू mi एक शच्यू्टर इस पमों पप्या विस्ट विस्ट्वी ख्वीडब ए ला कर्दो में ई।